नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल mathsworld पर। दोस्तों आज हम लोग Lucent samanya vigyan का पार्ट नाइन पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं। तो आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे आवेग, संवेग, न्यूटन का गति का तृतीय नियम और संवेग संरक्षण के नियम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, वो भी न्यूमेरिकल के साथ। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप rsaggarwal नवीन अंकगणित का पूरा सॉल्यूशन चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल mathsworld को जरूर subscribe कर लीजिए। और दोस्तों यहाँ पर आपको playlist में जाकर के rsaggarwal का सॉल्यूशन मिल जाएगा, जो कि आपका मैथ का पूरा सिलेबस कवर करेगा और साइंस का सिलेबस आपको Lucent samanya vigyan से कवर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को जरूर subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे होगा क्या कि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कि संवेग, संवेग क्या होता है। संवेग को इंग्लिश में momentum बोलते हैं, जिसको कि पी से डिनोट करते हैं। ठीक है, संवेग क्या होता है कि किसी गतिमान वस्तु, यहाँ पर गतिमान वस्तु होगा, किसी गतिमान वस्तु के द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं। ठीक है, यानी किसी वस्तु का द्रव्यमान यदि m हो और उसका वेग भी हो तो द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को ही क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। यानी P बराबर क्या हो जाएगा, m गुना v, यानी संवेग बराबर द्रव्यमान गुना वेग। ठीक है दोस्तों, वही लिखा हुआ है यहाँ पर, संवेग P बराबर द्रव्यमान m गुना वेग v, अर्थात P बराबर m v। ठीक है दोस्तों, संवेग एक सदिश राशि है। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि जैसे कोई राशि सदिश कैसे होता है, अदिश कैसे होता है, तो दोस्तों जिस राशि में दिशा और परिमाण दोनों होता है उसको बोलते हैं सदिश राशि, और जिसमें केवल परिमाण होता है दिशा नहीं होता है उसको क्या बोलते हैं, अदिश राशि। तो यहाँ पर एक बात और बता दूं मैं दोस्तों आपको कि सदिश को इंग्लिश में वेक्टर बोलते हैं और अदिश को बोलते हैं स्केलर। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जैसे वेक्टर को स्केलर से अगर गुना करते हैं तो ये वेक्टर देता है, और दोस्तों अगर वेक्टर को वेक्टर से गुना करते हैं तो भी वेक्टर आएगा, और स्केलर को स्केलर से गुना करेंगे तो भी स्केलर आएगा। तो यहाँ पर द्रव्यमान क्या है, स्केलर है, और वेग क्या है, वेक्टर होता है। तो इसलिए स्केलर को अगर वेक्टर से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, वेक्टर आएगा। इसलिए दोस्तों द्रव्यमान, ये संवेग जो होता है वो क्या होता है, वेक्टर होता है। तो अगर आपको ये पता है कि वेग क्या है, वेक्टर है कि स्केलर है, तो आपको पता चल जाएगा कि संवेग क्या है।
तो दोस्तों संवेग एक सदिश राशि है, यानी वेक्टर क्वांटिटी है। इसका मात्रक जो होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड होता है। संवेग बराबर होता है P बराबर एम वी, और एम वी और एम का होता है द्रव्यमान का किलोग्राम एसआई मात्रक, और वेग का होता है मीटर प्रति सेकेंड। इसलिए संवेग का जो मात्रक होता है क्या होता है, किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। अब हम लोग आते हैं आवेग पर, यानी आवेग को इंग्लिश में impulse बोलते हैं और जिसको जे से डिनोट करते हैं, लेटर जे से डिनोट करते हैं। और दोस्तों यदि कोई बल किसी वस्तु पर कम समय तक कार्यरत रहे तो बल और समय अंतराल के गुणनफल को उस वस्तु का आवेग कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है कम समय के लिए। अगर वस्तु कम वस्तु पर कोई बल बहुत कम समय के लिए लगता है तभी उस वस्तु पर आवेग होगा, नहीं तो आवेग नहीं होगा। अगर थोड़ा सा भी समय ज़्यादा हो जाता है तो आवेग नहीं होगा। तो यहाँ पर कम समय बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, कम समय। तो आपको याद रखना है किसी वस्तु पर कम समय के लिए कोई फोर्स लग रहा है तभी उस वस्तु पर आवेग होगा। तो कम समय के लिए फोर्स लग रहा है तो उस वस्तु का आवेग जो हो जाएगा वो फोर्स और फोर्स और जो समय लग रहा है वो समय अंतराल। ठीक है दोस्तों, यानी आवेग बराबर होता है जे बराबर एफ गुना टी। तो आवेग का मात्रक क्या हो जाएगा, न्यूटन सेकेंड। बल का होता है न्यूटन और समय का होता है सेकेंड, तो आवेग का मात्रक जो हो जाएगा न्यूटन सेकेंड। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर समझ में आया। और दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं कि आवेग जो होता है, आवेग वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है चोट लगने का। क्या होता है, चोट लगने का, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल फोर्स का। ठीक है, तो समझ में आ गया ये आपको। यहाँ इसका यूज हम लोग आगे करेंगे कि आवेग जो होता है, जितना आवेग होगा उतना ही हमको चोट लगेगा, यानी जितना आवेग होता उतना ही फोर्स अप्लाई होगा और उतना ही हमको चोट लगने वाला है। और आवेग जो होगा वहीं पर होगा जहाँ पर बहुत ही कम समय के लिए किसी वस्तु पर बल लग रहा है, बहुत ही कम समय के लिए। अगर समय ज़्यादा हो गया तो आवेग नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आप हमारे फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकते हैं जहां पर आपको डेली फुल लेंथ टेस्ट मिलता है। दोस्तों मैंने फेसबुक ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से फेसबुक ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं जहां पर आपको डेली फुल लेंथ टेस्ट दिया जाता है। ठीक है, फेसबुक ग्रुप mathsworld के नाम से है। ठीक है दोस्तों, और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और व्हाट्सएप ग्रुप में दोस्तों आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आपको डेली टेस्ट देने को मिलेगा। ठीक है, जिसमें आपका आंसर की विथ क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन के साथ आपका आंसर की दिया जाएगा और प्लस में रैंक वाइज जो है सो आपका रिजल्ट भी पब्लिश किया जाएगा, जिसमें आपका रैंक वाइज रिजल्ट रहेगा, जिससे आपकी तैयारी का पता चल पाएगा कि आपकी तैयारी कितनी है, कितने स्टूडेंट में आपका रैंक कितना रहता है, मार्क्स कितना रहता है। ठीक है दोस्तों, जिससे क्या होगा कि आपको मोटिवेशन मिलेगा। जैसे ही आपका मार्क्स कम होगा तो आपको पढ़ने का फिर मन करेगा, पढ़ने का ज़्यादा जुनून होगा। ठीक है, और आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको नीरज नीरज एनसी नीरज एनसी लिख करके सर्च करना पड़ेगा तो मेरा प्रोफाइल आपको मिल जाएगा, जहां पर आपको डेली हम मैथ और रीजनिंग का chapter wise chapter wise practice set डालते हैं। ठीक है दोस्तों, जहां से आपका डेली चैप्टर वाइज मैथ और रीजनिंग का प्रैक्टिस होता रहेगा। ठीक है, तो दोस्तों जरूर फेसबुक ग्रुप से जुड़िए, व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़िए, जहां पर आप हमें पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर लीजिए। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम लोग कुछ आवेग का उदाहरण देख लेते हैं कि आवेग कहाँ कहाँ पर हम लोग आवेग को देखते हैं। जैसे उदाहरण एक में क्या कह रहा है कि समान वेग से आती हुई क्रिकेट गेंद एवं टेनिस गेंद में से टेनिस गेंद को कैच करना आसान होता है, क्यों होता है? तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आवेग वहीं पर लगता है जहां पर बहुत कम समय के लिए फोर्स लग रहा है। ठीक है, तो जैसे ही हम गेंद को कैच करते हैं तो हमारे हाथ पर कम समय के लिए बहुत ही ज़्यादा फोर्स लगाता है, इसलिए वहाँ पर आवेग लगेगा, क्योंकि आवेग के कारण हमें चोट लगेगा वहाँ पर। ठीक है, क्योंकि मैंने बताया था कि आवेग जो है चोट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, जितना आवेग ज़्यादा रहेगा उतना चोट ज़्यादा लगेगा, उतना ही फोर्स ज़्यादा लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पर समान वेग से आ रही है दो गेंद, एक होता है क्रिकेट की गेंद बड़ी होती है और टेनिस गेंद छोटी होती है। तो बड़ी वाले गेंद का जो द्रव्यमान होगा वो बड़ा होगा छोटे वाले गेंद की अपेक्षा। ठीक है, और जिसका द्रव्यमान बड़ा होगा उसका फोर्स भी क्या हो जाएगा, बड़ा होगा, क्योंकि F बराबर ma होता है, तो जिसका द्रव्यमान ज़्यादा होगा उसका फोर्स भी ज़्यादा होगा। और दोस्तों फोर्स ज़्यादा होगा, अगर फोर्स ज़्यादा होगा तो J यानी आवेग बराबर होता है F गुना T, जिसका फोर्स ज़्यादा होगा उस वो ज़्यादा आवेग लगाएगा हमारे हाथ पर। यानी दोस्तों क्रिकेट गेंद ज़्यादा आवेग लगाएगा टेनिस गेंद के मुकाबले, इसलिए टेनिस गेंद को कैच करना आसान होता है क्योंकि वह कम फोर्स लगाता है, जिससे चोट हमें कम लगता है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों दूसरे एग्जाम्पल पर जाने से पहले मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। आवेग जो होता है, आवेग तो एक तो बल बल गुना समय होता है, बहुत ही कम समय के लिए बल लग रहा है किसी वस्तु पर तो उसका आवेग बल गुना वो समय होता है। ठीक है, और एक और होता है आवेग बराबर संवेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, आवेग कहते हैं। तो आवेग बराबर होता है संवेग में परिवर्तन, अगर अगर अंतिम संवेग एम वी टू हो और प्रारंभिक संवेग एम वी वन हो तो संवेग में परिवर्तन M V two minus M V one हो जाएगा। और संवेग परिवर्तन की दर कह रहा है, इसलिए हम लोग समय से भाग देंगे, तो ये हो गया संवेग में परिवर्तन की दर, और इसी को क्या कहते हैं, आवेग कहते हैं। तो दोस्तों समय में संवेग में परिवर्तन की दर जितनी कम होगी उतना ही आवेग कम होगा, और ये जितना ज़्यादा होगा उतना ही आवेग भी ज़्यादा होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं फिर सेकेंड एग्जाम्पल पर देखते हैं। सेकेंड नंबर एग्जाम्पल में क्या कह रहा है कि क्रिकेट खिलाड़ी क्रिकेट खिलाड़ी तेजी से आती हुई गेंद को कैच करते समय अपने हाथों को गेंद के वेग की दिशा में गतिमान कर लेता है ताकि चोट कम लगे। तो ऐसा क्यों करता है? तो वो संवेग में परिवर्तन की दर को कम करने के लिए ऐसा करता है। तो संवेग में परिवर्तन की दर यदि कम होगी तो आवेग भी कम होगा, जिससे क्या होगा कि चोट कम लगेगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए क्या करता है कि वो संवेग परिवर्तन की दर को कम कैसे करता है, क्योंकि दोस्तों एकाएक अगर बल लग जाए हाथ पर तो हाथ में चोट लगेगा, लेकिन अगर वही गेंद जो है धीरे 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 रुके तो समय के परिवर्तन की दर कम हो जाएगा। इसलिए दोस्तों इसमें समय परिवर्तन की दर को कम करने के लिए क्रिकेट खिलाड़ी कैच करते समय हाथ को पीछे की तरफ खींचता है। ठीक है, तीसरा नंबर में एग्जाम्पल में है, गद्दा या मिट्टी के फर्श पर गिरने पर सीमेंट से बने फर्श पर गिरने की तुलना में चोट कम लगती है। ऐसा इसलिए होता है कि उसमें भी क्या होता है कि धीरे धीरे वस्तु का वेग कम होता है। सीमेंट पर गिरने से एकाएक वस्तु रुक जाएगा, लेकिन इस पर क्या है कि धीरे धीरे कम होता है तो समय के परिवर्तन की दर कम होती है, जिससे आवेग कम लगता है तो चोट कम लगता है। ठीक है, चार नंबर एग्जाम्पल में है, गाड़ियों में स्प्रिंग और शॉक एब्जॉर्बर लगाए जाते हैं ताकि झटका कम लगे। तो इसमें भी दोस्तों सेम है एग्जाम्पल, जैसे स्प्रिंग पर फोर्स लगता है तो ये धीरे धीरे वेग कम करता है, जिससे क्या होता है कि आवेग कम लगता है, यानी समय के परिवर्तन की दर कम होती है, इससे झटका कम लगता है। पाँच नंबर एग्जाम्पल में सेम है, कराटे खिलाड़ी द्वारा हाथ के प्रहार से ईंटों की पट्टी तोड़ देता है, क्योंकि वहां पर क्या है, जैसे ही इस पर प्रहार करता है पट्टी पर तो एकाएक समय परिवर्तन की दर अधिकतम हो जाती है, एकाएक वस्तु रुक जाता है, जिससे क्या होता है कि इस पर फोर्स ज़्यादा लगता है और वस्तु ईंट टूट जाती है। और छः नंबर एग्जाम्पल में क्या कह रहा है, छः नंबर में कह रहा है कि ऊंची कूद, ऊंची कूद यानी हाई जंप एवं लंबी कूद के लिए मैदान की मिट्टी खोद कर हल्की कर दी जाती है ताकि कूदने की पर खिलाड़ी को चोट न लगे। दोस्तों सेम गद्दा वाला केस ये है, गद्दा में जैसा था वही केस सेम है। इसमें भी क्या है, समय परिवर्तन की दर को कम करने के लिए यानी आवेग कम करने के लिए ऐसा किया जाता है। सात नंबर एग्जाम्पल है, अधिक गहराई तक कील को तो गाड़ने के लिए भारी हथौड़े का उपयोग किया जाता है। तो भारी हथौड़े का उपयोग इसलिए किया जाता है कि हथौड़ा का द्रव्यमान ज़्यादा होगा तो फोर्स ज़्यादा लगेगा, जिससे कील आसानी से अंदर चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम लोगों ने संवेग, आवेग और आवेग का उदाहरण देखा। अब हम लोग देखेंगे न्यूटन के गति का तृतीय नियम। फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ हम लोगों ने देख लिया था, अब हम लोग देखेंगे न्यूटन गति का तृतीय नियम। तो दोस्तों इस नियम में क्या कहता है, इस नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। जैसे कोई दीवार है ये, इस पर हमने फोर्स लगाया इधर से, मान लेते एफ फोर्स लगाया, तो ये दीवार भी इस वस्तु पर एफ फोर्स लगाएगी विपरीत दिशा में। ठीक है, अगर इसका दिशा दीवार तरफ है तो दीवार द्वारा उसके विपरीत दिशा में फोर्स लगाया जाएगा और दोनों फोर्स की मात्रा जो है सो बराबर होगी। ठीक है, अर्थात दो वस्तुओं की पारस्परिक क्रिया में एक वस्तु जितना बल दूसरी वस्तु पर लगाती है, दूसरी वस्तु उतनी ही विपरीत दिशा में बल पहली वस्तु पर लगाती है। ये न्यूटन का तृतीय नियम कहता है। इसमें से किसी एक बल को क्रिया व दूसरे बल को प्रतिक्रिया कहते हैं। अगर ये बल एक्शन है तो, तो ये बल रिएक्शन होगा, और अगर ये बल रिएक्शन है तो ये बल क्या हो जाएगा, रिएक्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए इस नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं, यानी एक्शन रिएक्शन फोर्स लॉ कहते हैं। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया आपको। इससे क्वेश्चन कैसा कैसा आ सकता है वो मैं बता देता हूँ कि ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि न्यूटन के तृतीय नियम के अनुसार क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होती है और दोनों किस वस्तु पर लगती है। ठीक है, तो दोनों होगा दोस्तों विपरीत वस्तुओं पर लगती है, क्रिया लगती है अगर दूसरी वस्तु पर तो प्रतिक्रिया दूसरी वस्तु पर लगती है, और दोनों का दिशा जो होता है विपरीत होता है। ठीक है, और दोनों का मात्रा जो होता है परिमाण वो दोनों का बराबर होता है। जितना फोर्स क्रिया होगा उतना ही फोर्स प्रतिक्रिया का होगा। ठीक है दोस्तों, उदाहरण देख लेते हैं। एक नंबर उदाहरण पे है, बंदूक से गोली छोड़ते समय, बंदूक से गोली छोड़ते समय पीछे की ओर झटका लगता है। बंदूक से गोली छोड़ते समय पीछे की ओर झटका लगता है। जैसे बंदूक है ये, इससे गोली छोड़ते समय जैसे गोली आगे भागेगा, जितना फोर्स है उतना ही फोर्स गोली बंदूक पर लगेगा पीछे तरफ, जो कि क्रिया और प्रतिक्रिया का एक उदाहरण है, न्यूटन के तृतीय नियम का एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है। ठीक है दोस्तों, और दूसरा में है नाव के किनारे पर जमीन पर कूदने पर नाव पीछे हटना। जैसे नाव है, नाव से क्या है कि जैसे किनारे पर यहाँ पर आदमी खड़ा है, जैसे कूदेगा तो जितना फोर्स वो, जितना फोर्स वो आगे कूदेगा उतना ही फोर्स वो नाव पर पीछे की तरफ लगाएगा। ठीक है, इसलिए नाव क्या हो जाता है, पीछे हट जाता है, क्रिया के बराबर विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया लगा रहा है। नाव खेने के लिए बांस से जमीन को दबाना, जैसे ही नाव खेते हैं तो यहाँ पर कोई आदमी है नाव को खे रहा है, तो जैसे ही बांस से पीछे तरफ फोर्स लगाता है तो जमीन भी आगे तरफ उसको फोर्स लगाती है, जिससे नाव आगे बढ़ता है। और चार नंबर एग्जाम्पल में है, कुआं से पानी खींचते समय रस्सी टूट जाने पर व्यक्ति पीछे की ओर गिरता है। यह भी क्या है, न्यूटन के तृतीय नियम का एक उदाहरण है। ठीक है दोस्तों, छह नंबर पे है, ऊंचाई से कूदने पर चोट लगता है। तो दोस्तों ऊंचाई से जैसे ही हम लोग कूदते हैं तो क्या होता है, जब जमीन पर फोर्स लगाते हैं, जमीन भी हमारे पैरों पर उतना ही फोर्स लगाती है विपरीत दिशा में, जिससे क्या होता है कि हमें चोट महसूस होती है। और छः नंबर में बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है रॉकेट का आगे बढ़ना। दोस्तों ये अगर रॉकेट है तो रॉकेट पीछे तरफ धुआं निकालता है, ठीक है, जितना फोर्स से पीछे धुआं निकलता है उतना ही फोर्स से धुआं आगे तरफ क्या होता है, फोर्स लगाता है, जिससे क्या होता है, रॉकेट आगे बढ़ता है। ठीक है दोस्तों, ये भी न्यूटन के तृतीय नियम का बहुत ही अच्छा उदाहरण है, जिससे आपको क्वेश्चन छह एग्जाम्पल से आपको क्वेश्चन आते ही आते हैं, जिससे आपको ये एग्जाम्पल दे देगा, पूछेगा ये न्यूटन के किस नियम से ऐसा होता है, तो आपको लिखना पड़ेगा न्यूटन के तृतीय नियम से ऐसा होता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, हम लोगों ने न्यूटन का प्रथम नियम पढ़ा, द्वितीय नियम पढ़ा और तृतीय नियम पढ़ा। और दोस्तों अब द्वितीय और तृतीय नियम का सम्मिलित रूप देखेंगे, जिसको हम लोग संवेग संरक्षण का नियम कहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर संवेग संरक्षण का नियम यानी laws of conservation of momentum, ठीक है। तो न्यूटन के द्वितीय नियम के साथ न्यूटन के तृतीय नियम के संयोजन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण परिणाम क्या होता है, संवेग संरक्षण का नियम। जिसमें क्या होता है, संवेग संरक्षण का नियम। संरक्षण मतलब क्या होता है कि संरक्षण मतलब नष्ट न होना, संरक्षित रहना। तो दोस्तों यहाँ पर नाम से स्पष्ट है कि जिसका संवेग संरक्षित रहे तो उसको संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। जैसे इस नियम के अनुसार क्या होता है कि एक या एक से अधिक वस्तुओं का एक कोई सिस्टम हो जिस पर कोई बाहरी बल नहीं लग रहा हो, तो उस निकाय का कुल जो संवेग होगा वो नियत रहता है। निकाय मतलब सिस्टम, उस सिस्टम का कुल संवेग क्या होता है, नियत रहता है, अर्थात संरक्षित रहता है। क्या कह रहा है कि एक या एक से अधिक वस्तुओं का कोई सिस्टम है जिस पर कोई बाहरी बल नहीं लग रहा है, तो उस वस्तु का कुल संवेग जो होगा वो क्या होगा, नियत रहेगा, यानी संरक्षित रहेगा। इसे ही क्या कहते हैं, संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसे संरक्षण का नियम कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे अर्थात एक वस्तु में जितना संवेग परिवर्तन होता है दूसरी वस्तु में उतना ही संवेग परिवर्तन विपरीत दिशा में होता है, जिससे क्या होता है दोनों कैंसिल्ड हो जाता है, जिससे संवेग संरक्षित रहता है। अर्थात जब कोई वस्तु पृथ्वी की ओर गिरती है तो जितना फोर्स से पृथ्वी अपने ओर वस्तु को खींचती है ना दोस्तों, उतना ही फोर्स से क्या होता है कि वस्तु भी अपने तरफ पृथ्वी को खींचती है। ठीक है, जिससे पृथ्वी का भी ऊपर की ओर संवेग उसी दर से बढ़ता जाता है। इस प्रकार पृथ्वी प्लस वस्तु का जो संवेग होता है वो संरक्षित रहता है। चूंकि पृथ्वी का द्रव्यमान वस्तु की अपेक्षा बहुत अधिक है, अतः पृथ्वी में उत्पन्न वेग उपेक्षणीय, यानी वेग को हम लोग कंसीडर नहीं करते हैं। ठीक है, अब रॉकेट, दूसरा एग्जांपल क्या है कि रॉकेट ऊपर जाने का सिद्धांत भी क्या है, संवेग संरक्षण पर आधारित है। दोस्तों आपका क्वेश्चन भी आता है कि रॉकेट का ऊपर जाने का सिद्धांत किस पर आधारित है, ये संवेग संरक्षण के आधारित, संवेग संरक्षण के नियम पर आधारित है और न्यूटन के तृतीय नियम पर आधारित है। रॉकेट से गैसें अत्यधिक वेग से पीछे की ओर निकलती है, जो रॉकेट के ऊपर उठने के लिए आवश्यक संवेग प्रदान करती है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग कुछ उदाहरण देखते हैं संवेग संरक्षण के नियम का। ठीक है, जैसे जब बराबर संवेग वाली दो गेंदें आपस में टक्कर मारती है तो गेंदें अचानक रुक जाती हैं। यहाँ निकाय यानी दोनों गेंदों का कुल संवेग टोटल MOMENTUM टक्कर के पूर्व शून्य है और टक्कर के बाद फिर से शून्य हो जाती है, अर्थात निकाय का कुल संवेग नियत रहता है, संरक्षित रहता है। जैसे कोई दो गेंद है, एक ये है और एक ये है, इसका भी द्रव्यमान m है और इसका भी द्रव्यमान m है। ठीक है, ये इधर जा रही है भी वेग से, तो ये इधर जा रही है भी वेग से, तो टकराएगा दोनों। अगर इसको हम पॉजिटिव मानते हैं तो ये उल्टा विपरीत दिशा में तो निगेटिव वेग हो जाएगा।
तो दोस्तों दोनों का जो संवेग होगा अभी तो क्या हो जाएगा, P बराबर हो जाएगा m v, और एक है प्लस में और एक दूसरा हो जाएगा माइनस, ये माइनस हो जाएगा माइनस एम भी, दोनों का संवेग क्या है, टोटल संवेग जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों अगर वस्तु टकरा जाता है, दोनों गेंद क्या है, टक्कर मार देता है एक दूसरे को, तो इसका भी द्रव्यमान m है, इसका भी द्रव्यमान m है, दोनों टकरा के चिपक गया, रुक गया, तो क्या होगा, दोनों का द्रव्यमान जुड़ जाएगा, यानी m प्लस एम हो जाएगा, ठीक है। और वेग क्या हो जाएगा, टोटल का वेग जो हो जाएगा वो भी शून्य हो जाएगा, क्योंकि दोनों वस्तु रुक गया। तो टोटल संवेग जो P बराबर हो जाएगा m प्लस m इंटू we, यानी टोटल संवेग भी जीरो, क्योंकि जीरो है, यानी जो टकराने से पहले संवेग था वही टकराने के बाद भी संवेग है, यानी संवेग क्या है, संरक्षित है। तो ये संवेग संरक्षण का नियम का एक अच्छा उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। अब तीसरे एग्जाम्पल में क्या कह रहा है, रॉकेट प्रणोदन। जो रॉकेट प्रणोदन जो होता है वो संवेग संरक्षण के नियम का बहुत ही शानदार उदाहरण है, ठीक है। किसी रॉकेट की उड़ान उन शानदार उदाहरणों में से एक है जिनमें न्यूटन का तीसरा नियम, न्यूटन का तीसरा नियम या, या संवेग संरक्षण का नियम स्वयं को अभिव्यक्त करता है। जैसे दोस्तों आपको रॉकेट, रॉकेट का उड़ान के बारे में पूछे तो वहां पर आपका न्यूटन का तीसरा नियम भी काम करता है उसमें, और उसमें संवेग संरक्षण का नियम भी काम करता है, दोनों आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसमें ईंधन की दहन से हुई, पैदा हुई गैसें बाहर निकलती हैं और इसकी प्रतिक्रिया रॉकेट को धकेलती है, ठीक है दोस्तों। जैसे कोई रॉकेट है तो गैस जितना ही स्पीड से बाहर आता है, जितना फोर्स उतना ही फोर्स से क्या करता है, रॉकेट को आगे तरफ धकेलता है, जिससे रॉकेट आगे बढ़ता है। यह एक ऐसा उदाहरण है जिसमें वस्तु का द्रव्यमान परिवर्तित होता रहता है क्योंकि रॉकेट में से गैस निकलती रहती है, तो ये द्रव्यमान संरक्षण के नियम का पालन नहीं करता है, ठीक है दोस्तों। ये न्यूटन की गति का तीसरे नियम का पालन करता है। रॉकेट का प्रणोदन जो है तो न्यूटन की गति का तीसरे नियम का पालन करता है और संवेग संरक्षण के नियम का पालन करता है, लेकिन द्रव्यमान संरक्षण के नियम का पालन नहीं करता है, ठीक है दोस्तों। बस आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आपको कल न्यूमेरिकल बताऊंगा, ठीक है, 20 क्वेश्चंस न्यूमेरिकल लेके आऊंगा, जो कि न्यूटन के गति के नियम, संवेग संरक्षण का नियम और संवेग आवेग पर आधारित होगा। तो दोस्तों कल का सेशन आप जरूर देखिएगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।